इंडिया टुडे नॉर्थ इस्ट ने ये तस्वीर ट्वीट की और सवाल किया कि क्या राहुल गांधी भारत जोडो न्याई यात्रा में बॉडी डबल का इस्तमाल कर रहे हैं इसके तीन दिन बाद असम के मुख्यमंत्री हीमन विश्वा सर्मा ने प्रेस कॉन्फरेंस में यही दावा किया कि राहुल गांधी भारत जोडो न्याई यात्रा में बॉडी डबल का इस्तमाल कर रहे हैं एक उनका कामरा है ओक कामरा में बैखता है बाहर ही यूजे बोडी डबल डैट इस दा क्वेशन देखते ही देखते कई मीडिया आउटलिट्स ने आर्टिकल्स पब्लिश किये और यहीं दावा किया हाला कि यह दावा हमारी जाच में गलत निकला आइए देखते हैं इस ब रखती को राहुल गांदी का बॉडी डबल बताया जा रहा है वो असल में मध्यप्रदेश के राकेश कुश्वा है जो राहुल गांदी की भारत जोडो न्याय यात्रा में शामिल हुए है राकेश कुश्वा की यह फेस्बुक प्रफाइल हमें मिली इसमें उन्होंने लि इसे ही दिखने लगे थे, दाड़ी बढ़ गई थी, बाल बढ़ गई थे और सफेद टीशर्ट में उन्होंने यात्रा पूरी की थी, राहूल के इस स्टाइल की कॉपी कई कॉंग्रिसियों ने की, लेकिन ये राकेश कुछ वहाँ है मध्यप्रदेश के, ये दूर से हुब ह राहूल गांधी जैसे लगते हैं और आज आप इमफाल में मौझूद हैं, राहूल गांधी तो वापस अपने पुराने लुक में आ गए, दूसरी यात्रा शुरू हो रही, आप अभी भी उसी लुक में है जी, ये मेरा पहली भारत जोडो यात्रा से है, प्रण था ये, क जब भी दूसरी भारत जोडो यात्रा स्टार्ट होगी, उसमें मैं शुरूआत से ही राहूल जी के पुराने वाले लुक से यात्रा शुरू करूँगा। भारत जोडो यात्रा में शामिल होने वाले लोगों के लिए अरेंज किया गया था, यानि भारत जोडो यात्रा के दौरान राहूल गांदी के लुक में दिख रहे, राकेश कुश्वा नामक व्यक्ति को मीडिया से लेकर, असम सीयम ने राहूल गांदी का बौडी डबल जबकी हाल में राहूल गांदी अपने पुराने लुक में वापस आ गए है